Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज मैं political science के paper को सॉल्व करवाने का प्रयास करूंगा। BA first year 1st semester का 2022-23 में ये परीक्षा हुई है, तो आने वाली जो परीक्षाएं हैं आपके विश्वविद्यालय की, आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है यह वीडियो। तो निश्चित तौर पर इसमें जो भी प्रश्न आपके पूछे गए हैं वो आपके लिए भी इम्पोर्टेंट है, तो आप लोग इन प्रश्नों को एक बार ज़रूर देख लें, अंत तक वीडियो को देखिएगा। आप लगभग 75 ऑब्जेक्टिव टाइप के महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्नों से रूबरू हो सकेंगे इस वीडियो के माध्यम से, और बहुत ही अच्छा महसूस होगा आपको जब आप यह पूरी वीडियो देख लेंगे। BA 1st semester आप यहाँ पर देख सकते हो, BA 1st semester examination 2022-23 यानी इसी वर्ष का paper है। अभी कल या परसों paper हुआ था, वो paper मेरे पास आया, ठीक है। political science का ये paper है, indian national movement यानी कि जो है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, एंड ये चिन्ह एंड का है, और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय संविधान। तो आपके paper का क्या नाम है बाबू? आपके paper का नाम है indian national movement and constitution of India, अर्थात राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन और जो भारतीय संविधान है वो। तो इससे रिलेटेड आपके प्रश्न होंगे और निश्चित तौर पर मैंने जो मॉडल paper आपके बताए थे वहाँ से सारे के सारे प्रश्न पूछे गए, मतलब सबका सब paper जो है आपके जो है चैनल पर जो वीडियो पड़ा हुआ है यानी shukla study point channel पर जो मॉडल paper पड़े हुए हैं उसी से सारे के सारे प्रश्न पूछे गए हैं। एक भी प्रश्न आपका ऐसा नहीं है जो कि बाहर से पूछा गया हो, यानी कि सब के सब आपके फंस गए। 100% आपका मॉडल paper से ही आया हुआ है। आइए मैं प्रश्नों को आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ ताकि आपको पूर्ण विश्वास हो सके और इसी विश्वास के साथ आगे बढ़ने का प्रयास आप लगातार कर सकें और सब्जेक्ट की तैयारी आप विधिवत तरीके से कर सकें, ठीक है। चले, तो ये विश्वविद्यालय किस विश्वविद्यालय का paper है भाई? ये राजा महेंद्र प्रताप सिंह स्टेट यूनिवर्सिटी का यह paper है और ये paper मैं सॉल्व करवाने का प्रयास करता हूँ। तो आप जिसकी जिसका paper हुआ उसके लिए answer key का काम करेगा यह वीडियो, और जिनका paper नहीं हुआ है उनके लिए मॉडल paper के तौर पर भी काम करेगा, ठीक है। चले, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में आपके प्रश्न होंगे। आपका पहला प्रश्न आ चुका है। देखिए, मैं हिंदी में ज़्यादा सहज हूँ, अंग्रेजी में उतना सहज नहीं हो पाऊँगा, तो इसीलिए अंग्रेजी वाले हमारे छात्र छात्राएं यहाँ पर बगल में देखते चलिएगा। बाकी मैं हिंदी में जो है पढ़ने का प्रयास करूँगा और आपका paper सॉल्व करवाऊँगा। प्रश्न आपका है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने निम्न में से मतलब निम्न मौलिक अधिकारों में से संविधान का हृदय यानी संविधान का आत्मा किसे कहा है? तो आपको बता दूं कि जो आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आप भारतीय संविधान में अनुच्छेद 32 में जो है दिया गया है, और भीमराव अंबेडकर जी ने इसको क्या कहा है? संविधान की आत्मा कहा है। बाकी अधिकतर विद्वानों ने, कुछ विद्वानों ने लगभग संविधान की आत्मा या संविधान की कुंजी, संविधान की उद्देशिका अर्थात प्रस्तावना को बोला है, यानी preamble of constitution of India, तो उसको बोला है। तो मैं आपको बता दूं कि ये विद्वानों ने अलग अलग अपने अपने मत हैं, तो उसमें से जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, ठीक है, संविधान निर्मात्री जो है जो कमेटी थी उसके अध्यक्ष थे, यानी प्रारूप समिति, ठीक है, उसके कानूनी सलाहकार बी एन राव थे। तो अब मैं आपको बता दूँ कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये अनुच्छेद बत्तीस में है। इसी में आपको बता दूँ कि पांच प्रकार की रिट जारी की जाती है, जिसमें बंदी, प्रत्यक्षीकरण, प्रतिषेध, लेख अधिकार, परीक्षा, ये सब शामिल है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी, जिन छात्र छात्राओं ने डी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते दूसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है भाई, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। प्रश्न देखेंगे आप सभी लोग। दूसरा नंबर प्रश्न है कि संविधान के कौन से भाग में नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है। नीति निर्देशक तत्वों को अंग्रेजी में बोलते हैं directive principles of state policy, यानी डीपीएसपी शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं। आपको मैं बता दूं कि ये बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं राज्य को एक लोक कल्याणकारी यानी वेलफेयर राज्य को बनाने के लिए। और निश्चित तौर पर आपको बता दूं कि राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं वो राज्य के ऊपर डिपेंड करता है, यानी देश के ऊपर डिपेंड करता है कि वह लागू करता है कि नहीं लागू करता है। इसके लिए आप सुप्रीम कोर्ट में केस नहीं कर सकते हो कि भाई ये संविधान में लिखा है और आप ये मेरे साथ नहीं कर रहे हो, ये आप सरकार के खिलाफ केस नहीं कर सकते। लेकिन मौलिक अधिकारों का अगर आपके उल्लंघन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हो, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका होगा संविधान के अनुच्छेद सॉरी अनुच्छेद 36 से लेकर के इक्यावन तक जो है इसको बोला जाता है भाग चार, ठीक। क्या बोला जाता है भैया? भाग चार कहते हैं इसको। तो भाग चार जो है छत्तीस से इक्यावन तक है। आपसे प्रश्न कर रहा है कि संविधान के कौन से भाग में नीति निर्देशक सिद्धांतों यानी तत्वों का वर्णन है, तो भाग चार में वर्णन है। आपसे पूछता कि मौलिक अधिकारों का वर्णन किस भाग में है, तो आप बताते कि भाग तीन में है। अनुच्छेद पूछता तो बताते बारह से लेकर के अनुच्छेद पैंतीस तक ये भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों की व्यवस्था की गई है। आपसे पूछता मौलिक कर्तव्य जो है वो किस देश के संविधान से लिया गया, तो रूस के संविधान से लिया गया। किस अनुच्छेद में शामिल है, तो भाग जो है चार के का के अंतर्गत शामिल है, यानी जो है अनुच्छेद इक्यावन के का में जो है भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए वो है, ठीक है। आपसे पूछता कि नागरिकता किसमें है, तो नागरिकता भाग दो में है आपका, ठीक है। भाग दो किस किस अनुच्छेद तक है, तो पाँच अनुच्छेद पाँच से लेकर के अनुच्छेद ग्यारह तक भाग दो है, और भाग एक आपका है अनुच्छेद एक से लेकर के चार तक, संघ और उसका राज्य क्षेत्र उसका नाम है। तो इस प्रकार से आपको बता दूं ये सारी चीज़ें मैं लगातार बताता रहता था अपनी वीडियो में, और सारे प्रश्न आपके पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जा, सी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका पूछा गया था, तीसरा नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। तीसरा नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, तीसरा नंबर कि भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद में वर्णित किया गया है। स्वतंत्रता के अधिकार की बात की, देखिए समानता का अधिकार जो है अनुच्छेद चौदह से लेकर के अनुच्छेद अट्ठारह तक किया गया है, यानी अनुच्छेद चौदह में आपका विधि के समक्ष समता यानी समानता, अनुच्छेद पंद्रह में धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर, प्रजाति के आधार पर किसी व्यक्ति में भेदभाव नहीं किया जाएगा। अनुच्छेद सोलह में जो है लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता की बात करी गई है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत कर दिया गया, यानी छुआछूत खत्म कर दिया गया है, तो इस मामले में सबको समान बता दिया गया है। इसके अलावा अनुच्छेद अट्ठारह में उपाधियों का अंत कर दिया गया ताकि कोई व्यक्ति महाराजा धीराज और ये परम भट्टारक और परम धीराज की उपाधि न धारण करे, ताकि सभी लोग एक जैसे हों। तो यानी ये, ये समानता का अधिकार आपका अनुच्छेद चौदह से अट्ठारह तक है। उसके बाद में आपका अनुच्छेद उन्नीस से लेकर के बाईस तक ये स्वतंत्रता का अधिकार है। और इसी यही आपसे पूछा रहा है कि स्वतंत्रता का अधिकार किसमें है, और सबसे ज़्यादा स्वतंत्रता की बात अनुच्छेद उन्नीस करता है, वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इसमें बताई गई है। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। जिन छात्र छात्रों ने हमारे सी लगाया है उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है आर्टिकल नाइनटीन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, राइट टू फ्रीडम। ओके, आगे बढ़ते हैं। चौथा नंबर प्रश्न आपका पूछा गया था भाई, देखेंगे चौथा नंबर प्रश्न क्या था। चौथा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, एक मिनट, चौथा नंबर प्रश्न था भाई, देखिए अंग्रेजी वाले देखते रहिएगा कि the federal system of India is related to which of the following countries. बताएँ भारत की संघात्मक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है। संघात्मक व्यवस्था जो किस देश से संबंधित है, तो संघात्मक व्यवस्था जो अपनी है वो किससे संबंधित है बाबू, वो किससे संबंधित है, वो संबंधित है कनाडा के संविधान से। हमने संघात्मक शासन जो लिया, संघात्मक शासन व्यवस्था वो कनाडा से लिया है। इस संघात्मक शासन की व्यवस्था मतलब जैसे एकल नागरिकता की बात की जाए तो वो तो अलग की बात है, एकल नागरिकता जो है वो हमने तो इंग्लैंड से ली है, लेकिन जो हमारा संघ है यानी संघ जो पावरफुल संघ है वो कनाडा के संविधान से लिया गया है। और अमेरिका के संविधान में आपको पता होगा दोहरी नागरिकता है और अमेरिका का संघ दूसरा है। ठीक है, क्लियर, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर। यानी कि भारत के राज्य कभी भारत से अलग नहीं हो सकते हैं, जबकि अमेरिका के राज्य अमेरिका से अलग भी हो सकते हैं। ठीक है, तो इसका correct answer option number A है। ये सारे प्रश्न मैंने बताए थे आपको। अगला प्रश्न आपका था कि which year right to education was included as fundamental rights, यानी शिक्षा के अधिकार को किस वर्ष मौलिक अधिकारों में शामिल किया गया था। तो शिक्षा के अधिकार को जो है छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था 2002 में, और इसी 2002 में शिक्षा के अधिकार को एक मौलिक अधिकार घोषित कर दिया गया और कहा गया कि 6 से 14 वर्ष के जो बालक हैं ये अनिवार्य शिक्षा इनको उपलब्ध करवाई जाएगी। ये बात इन मौलिक अधिकार होता है। ठीक है, और ये बात ध्यान रखेंगे। और 6 से 14 वर्ष के बालकों को स्कूल भेजना ये उनके माता-पिता का उत्तरदायित्व होगा, ये बात मौलिक कर्तव्यों में भी शामिल की गई है। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, छठवां नंबर प्रश्न। छठवां नंबर प्रश्न आपका आ चुका है The word social, uh, socialist and secular was included in preamble of the constitution. बताएं, समाजवादी तथा धर्मनिरपेक्ष शब्द संविधान की प्रस्तावना में कब सम्मिलित किए गए थे? तो हुआ था 1976 ईस्वी में एक संविधान संशोधन। उस संविधान संशोधन को बोलते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन। बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था कब? 1976 में। कौन थी जो है प्रधानमंत्री उस समय? इंदिरा गांधी, ठीक है। तो उसी समय बयालीसवां संविधान संशोधन को एक और नाम से जाना जाता है, इसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से जानते हैं। यानी कि मिनी कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है जो है लघु संविधान, छोटा संविधान। चूँकि इसमें बहुत सारे संविधान के अनुच्छेदों में परिवर्तन किया गया, बहुत सारे अनुच्छेद को जोड़े गए, ठीक है, इस संविधान संशोधन के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका पूछा गया था, इन सभी जो है प्रश्नों को मैंने बार-बार बताया है और सारे के सारे प्रश्न आपके पूछ लिए गए हैं। सबसे मज़ेदार बात यह है। आपका अगला प्रश्न है सातवां number, which of the following is not a feature of the Indian constitution. निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? संसदात्मक सरकार, देखिए भारत में है संसदात्मक सरकार, यानी भारत में दो मतलब संसद के दो सदन हैं, एक तो लोकसभा और एक राज्यसभा, यानी संसदात्मक शासन व्यवस्था है, यानी संसदात्मक सरकार है, ठीक है। दूसरी बात है अध्यक्षात्मक सरकार, नहीं भाई अध्यक्षात्मक सरकार अपनी नहीं है, प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट नहीं है भारत की, ये अमेरिका का है, ठीक है। अमेरिका में प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट है, यानी कि अध्यक्षात्मक शासन है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी ही करेक्ट हो जाएगा। अपने भारत में आपको बता दूं स्वतंत्र न्यायपालिका भी है, यानी जो भारत का जो उच्चतम न्यायालय है वो स्वतंत्र है, यानी स्वतंत्र न्यायपालिका है। और संघात्मक सरकार भी है। संघात्मक सरकार मतलब कि आपको पता होगा संघात्मक सरकार या शासन कहाँ से लेकर, कनाडा के संविधान से। तो अपना सरकार जो संघात्मक है, संसदात्मक है और स्वतंत्र न्यायपालिका है। ऑप्शन नंबर इसका बी, अध्यक्षात्मक शासन अपना सरकार नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, आठवां प्रश्न आपसे पूछा गया था, which of the following word is not in the preamble of constitution of India, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है। देखिए समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और प्रभुत्व संपन्न, यहाँ पर प्रभुत्व संपन्न नहीं लिखा है, प्रभुता संपन्न लिखा, कोई मैटर नहीं। यहाँ पर अंग्रेजी में देखेंगे सॉवरेनिटी लिखा है। तो देखिए सोशलिस्ट, सेकुलर और सॉवरेनिटी, ये तीनों शब्द जो हैं ये भारत को, ये तीन शब्द जो हैं संविधान की उद्देशिका में हैं। लेकिन लोक कल्याण की बात भारत के संविधान के 36 से लेकर के अनुच्छेद 51 के बीच में, अर्थात लोक कल्याणकारी राज्य के लिए बात नीति निर्देशक सिद्धांतों के अंतर्गत कही गई है, यानी भाग 4 में बताई गई है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। इस क्वेश्चन में डी आंसर करेक्ट आंसर आपका आठवें का, ठीक है। जिन्होंने डी लगाया उनको नंबर मिला हुआ होगा।
अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के पास अपने। नौवां प्रश्न आपका आ चुका है, which of the following citizen is provided by the Indian constitution. भारतीय संविधान निम्न में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो भारतीय संविधान मुख्य रूप से एकल नागरिकता प्रदान करता है, single citizenship. Okay, option number इसका बी। मैं आपको बता दूं कि आप उत्तर प्रदेश के नागरिक नहीं हो, आप हिमाचल प्रदेश के नागरिक नहीं हो, आप बिहार के नागरिक नहीं हो, ठीक है। आप बिहार, बिहार के क्या हो? आप बिहार के निवासी हो, आप उत्तर प्रदेश के निवासी हो, आप उत्तराखंड के निवासी हो, ना कि नागरिक हो। आप नागरिक केवल भारत के हो, ये बात थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ओके, तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। भारत की नागरिकता एकहरी है, अर्थात एकल नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप। दसवां प्रश्न आपका आ चुका है, when when were the जो है मांटेंग्यू चम्स, मांटेंग्यू जो है चम्सफोर्ड रिफॉर्म पब्लिश्ड। बताएं मांटेंग्यू चम्सफोर्ड सुधार कब प्रकाशित किए गए? तो आप सभी को पता होगा कब प्रकाशित किए गए भाई, कब प्रकाशित किए गए? तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा 8 जुलाई 1919 ईस्वी। ये जो है आपका मांटेंग्यू चम्सफोर्ड एक प्रकार से जो अधिनियम था वो है, ठीक है, ये सुधार था। किसके सुधार था? तो ये 1909 का जो अधिनियम आया था, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम आया था, उसमें भी कुछ कमियां रह गई थी। तो उस मार्ले मिंटो सुधार में जो कमियां रह गई थी उन कमियों को 1919 के भारत शासन का जो अधिनियम यानी कि मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के द्वारा, मतलब अधिनियम के द्वारा उसमें सुधार किया गया। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। जिन छात्र छात्राओं ने बी लगाया उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, which leader is associated with Bardoli Satyagraha, यानी कि बारदोली सत्याग्रह के साथ किस नेता का संबंध जुड़ा हुआ है? तो सरदार पटेल जी का जुड़ा हुआ है, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। भारत के, सॉरी, जर्मनी का बिस्मार्क भी इनको कहा जाता है, भारत का बिस्मार्क बोला, सॉरी, भारत का बिस्मार्क बोला जाता है, जर्मनी के थे बिस्मार्क, उन्होंने जर्मनी का एकीकरण किया था। उसी प्रकार से भारत का एकीकरण किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने। इनको लौह पुरुष भी कहा जाता है, आप सभी लोगों को पता भी होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, बारहवां नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, who is the protector guardian, protector oblique guardian fundamental rights, यानी कि मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो मौलिक अधिकारों का संरक्षक सर्वोच्च न्यायालय है, supreme court of India. Option number इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका था, तेरहवां नंबर प्रश्न था, व्हाट इज जो है retirement, retirement age of the high court जजेस। बताएं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अगर बात की जाए तो उच्च न्यायालयों की सेवानिवृत्ति की आयु बासठ साल है, यानी कि जो है सिक्सटी टू ईयर्स है। जबकि अगर बात की जाए उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट के जज की तो पैंसठ साल की है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी लगाएंगे। जब बात हो उच्च न्यायालय की तो बासठ वर्ष, जब बात हो उच्चतम न्यायालय की तो पैंसठ कर दीजिएगा। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका चौथा नंबर पर, चौदहवां नंबर प्रश्न है, प्रश्न है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य है, objective of the directive principles of state policies is, तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य है लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, यानी कि to establish welfare state. Okay, option number इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका आ चुका है, पंद्रहवां नंबर प्रश्न देखेंगे, by whom was the Indian National Congress founded, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका करेक्ट आंसर होगा अलेक्जेंडर ए ओ, मतलब जो अलेक्जेंडर, मतलब सॉरी अलेक्जेंडर ऑक्टोवियन ह्यूम इनका पूरा नाम था, ए ओ ह्यूम कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। पहले अध्यक्ष कौन थे इसके? पहले अध्यक्ष कौन थे इसके? डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है, व्योमेश चंद्र बनर्जी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई थी, उसके अध्यक्ष थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, सोलहवां नंबर प्रश्न आप देखेंगे। सारे प्रश्न मैंने बताए, एक भी प्रश्न आपका ऐसा नहीं जो मैंने बताया हूँ। अगला प्रश्न है आपका, from which year to which year to year did the जो है ई मॉडरेट नेशनलिज्म लिस्ट, बताएँ। नरमपंथी राष्ट्रीयता का युग किस वर्ष से किस वर्ष तक रहा है? तो 1885 में चूंकि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है, यही से नरम दल की मुख्य रूप से शुरुआत आप मान सकते हो, और 1905 तक चलती है नरम विचारधारा। उसके बाद में उग्र विचारधारा आती है, ठीक है, यानी गरम पंथ। लाल बाल पाल जो थे ये गरम पंथ के ही नेता थे मुख्य रूप से। लाल माने होता है लाल बहादुर, सॉरी लाल माने क्या होता है, लाल माने बताओ, एक लाल, एक बाल और एक, एक प्रकार से पाल। तो पाल बिपिन चंद्र पाल हो गए, ठीक है। बाल बाल गंगाधर तिलक, और लाल से क्या होगा आपका, लाला लाजपत राय, ठीक है, क्लियर। लाल बहादुर शास्त्री मत कर दीजिएगा, Lala Lajpat Rai, okay. Option number इसका ए करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद में फिर चलता है अपना गरम युग, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सत्रहवां नंबर प्रश्न आपका आता है, Swaraj is my birth right and I shall have it, who among the following made the this declaration, यानी कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर के रहूँगा, यह उद्घोष निम्न में से किसने दिया था? इसको बाल गंगाधर तिलक ने जी ने दिया था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। जिन छात्र छात्रों ने लगा दिया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ओके। चलें अगला प्रश्न आपका आ चुका है, अठारहवां नंबर प्रश्न है, in which year was Rowlatt Act pass, यानी रॉलेट एक्ट किस सन में पास हुआ? तो रॉलेट एक्ट की अगर बात की जाए तो वो कब पास हुआ था भाई? वो आपका पास हुआ था 1919 में। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, देखेंगे विच ईयर कम्युनल जो है रिप्रेजेंटेशन was introduced in India for the first time. Bharat में पहली बार किस वर्ष सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की शुरुआत की गई थी? तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की जो शुरुआत की गई थी भारत में खास करके वो शुरू की गई थी 1909 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, मार्ले मिंटो सुधार से ही। ठीक है, अगर नेक्स्ट प्रश्न आपका आ चुका है, बीसवां नंबर प्रश्न देखेंगे आप सभी लोग। Which year Congress passed the जो है रेजोल्यूशन ऑफ कंप्लीट इंडिपेंडेंस, किस वर्ष कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था? बहुत बढ़िया प्रश्न है, बीसवें का करेक्ट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए 1929। देखिए 1929 और 1930 में बड़ा डिबेट है। डिबेट इसलिए है चूंकि मध्यरात्रि में झंडा फहराया गया था और पूर्ण स्वतंत्रता घोषित की गई थी, 31 दिसंबर की डेट थी मध्यरात्रि में, तो आप उन्नीस सौ उनतीस ज़्यादा बेटर लगेगा। अब इसमें देखें, अब इसमें यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि वो उन्नीस सौ उनतीस स्वीकार करेगी या 30, लेकिन मेरे हिसाब से स्वीकार करना चाहिए 90% आपका 1929, ठीक है। और बाकी ध्यान अब यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड है कि उसने किस मानसिकता के साथ पूछा है, वो 30 चाह रही है जानना या फिर 29, लेकिन अगर मैं बताऊं तो आपको 29 ही करेक्ट आंसर इसका होना चाहिए। ए ऑप्शन जिन्होंने लगाया होगा उनको नंबर मिलना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, 21 नंबर प्रश्न आपका आ चुका है। The pro जो है प्रोविंशियल एटोनॉमी वाज इस जो है introduced in India by the British act passed in, बताएं किस वर्ष भारत में ब्रिटिश अधिनियम के अंतर्गत प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की गई थी? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन नंबर इसका भी 1935 इज राइट आंसर, जिन्होंने 1935 लगाया बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे। अगला प्रश्न आपका आ चुका है बाईस, बाईस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है कि under which act dual government was established at the centre, केंद्र में द्वैध शासन किस अधिनियम के अंतर्गत स्थापित किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा 22 का ऑप्शन नंबर बी, भारत शासन अधिनियम 1919। ठीक है, करेक्ट आंसर होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1999। अगला प्रश्न आपका आ चुका है 23 नंबर प्रश्न आप देखेंगे, quit India proposal was proposed on which date, Bharat छोड़ो आंदोलन प्रस्ताव किस तिथि को प्रस्तावित किया गया? फटाफट से बताने का प्रयास करें। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका है, 8 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट जो एक प्रकार से चला वो 8 अगस्त को प्रारंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका आ चुका है 24 नंबर प्रश्न देखेंगे कि भारत की संविधान सभा का गठन किसके द्वारा प्रस्तुत योजना के अंतर्गत किया गया था? The constitution assembly of India was formed under the plan submit by या सबमिटेड बाई, तो किसने बाई? तो म-, जो है कैबिनेट मिशन के तहत, कैबिनेट मिशन, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। 24 का B option is right answer. Next प्रश्न आपका आ चुका है भाई। अगला प्रश्न आप देखेंगे 25 नंबर प्रश्न दिया हुआ है, how were the members elected in the constitu-, constituent assembly, यानी संविधान सभा में सदस्यों का चुनाव कैसे किया गया था? तो भाई देखिए, सीधे जनता के द्वारा नहीं किया गया था, ये चुनाव हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से नामांकन के द्वारा, आप इसमें मान सकते हो, लेकिन वयस्क मताधिकार के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव हुआ था। ऑप्शन बी ज़्यादा बेटर लगेगा आपका इसमें, B option is right answer. ठीक है, प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा, प्रोविजनल प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा या फिर राष्ट्रीय कांग्रेस के नामांकन के द्वारा। देखिए नामांकन तो, तो इसमें वयस्क मताधिकार अप्रत्यक्ष रूप से करवा दिया गया था। ठीक है, चलिए 26 नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है। 26 नंबर प्रश्न क्या दिया हुआ है भाई? 26 नंबर प्रश्न दिया हुआ है, when was the first meeting of the constituent assembly held. संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी भाई? तो संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। और इस दिन की अध्यक्षता कौन कर रहा था? सच्चिदानंद सिन्हा जी कर रहे थे। और इसके दो दिन बाद में 11 दिसंबर को 1946 में ही दूसरी बैठक होती है इसकी, उसके अध्यक्ष पूर्ण रूप से चुन ले जाते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो अंतरिम अध्यक्ष का अगर पूछेगा बात तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा का नाम आएगा, या फिर आपसे पूछेगा कि अस्थायी अध्यक्ष के रूप में कौन बैठा था, तो सच्चिदानंद सिन्हा जी बैठे थे। अगर आपसे पूछेगा कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो अस्थायी अध्यक्ष आपके वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हैं। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। भारत के प्रथम राष्ट्रपति भी थे। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, 27 नंबर प्रश्न आपका आ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सा मतलब कौन संविधान निर्मात्री सभा के प्रारंभ में अंतरिम अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे, बताने का प्रयास करेंगे। Who among the following was elected as the provisional chairman at the beginning of the constitutional assembly, फटाफट से बताएंगे। तो अभी भी मैंने बताया था doctor Sachchidanand Sinha is right answer, B option इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अंतरिम अध्यक्ष पूछ रहा है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 28 नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, who was the president of the constituent assembly, यानी संविधान निर्मात्री सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो अध्यक्ष थे doctor Rajendra Prasad ji. Option number इसका बी करेक्ट आंसर होगा। सारे प्रश्न मैंने बताए हैं और paper बड़ा सरल भी था आपका, ये मत सोचिएगा paper कठिन था, paper बड़ा सरल था और paper एकदम से मॉडल paper के ही, जो है पैटर्न पर अपने था। तो निश्चित तौर पर बड़ा अच्छा लगा हुआ होगा जब आप लोग परीक्षा दिए होंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, 29 नंबर प्रश्न आपका आ चुका है भाई, इनमें से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था, बताएं। थी, थी पूछ रहा क्या था, नहीं था लिखा हुआ है। Who among the following was not a member of constituent assembly. देखिए के एम मुंशी भी थे, सरोजिनी नायडू भी थी, जवाहरलाल नेहरू भी थे, बी डी सावरकर नहीं थे। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, ये संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। 30 नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, by which one of the following was the objective proposal introduced in the <coughs> Constituent assembly sorry संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव निम्न में से किस एक के द्वारा प्रस्तुत किया गया था? तो किसके द्वारा भाई? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पारित किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, इकतीस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है। इकतीस नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? Who is the chairman of the drafting committee of the constituent assembly of India? तो भारतीय संविधान सभा की जो प्रारूप समिति थी उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, बत्तीस नंबर प्रश्न देखेंगे सभी लोग। अगला प्रश्न है, who was the legal adviser of the constitutional assembly of India? Bharat की संविधान सभा का कानूनी सलाहकार कौन था? तो बी एन राव जी थे। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने डी लगा उनको नंबर मिलेगा। तैंतीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, who was the first Indian governor, first Indian governor general of independent India? स्वतंत्र भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो पहला भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी थे। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका आ चुका है चौंतीस number, the concept of single citizenship has been adopted in India. Bharat में एकल नागरिकता की जो अवधारणा ली गई है वो किस देश के संविधान से ली गई है? तो इंग्लैंड से ली गई है, कनाडा से संघात्मक व्यवस्था ली गई है, यूएसए के संविधान से मौलिक अधिकार लिए गए हैं, फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया, आप लोग इसको कमेंट करके बताएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है पैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, article 280 of the constitutional of India is concerned with, बताएं संविधान के अनुच्छेद दो हज़ार दो सौ अस्सी का संबंध किससे है भाई? 280 में किसके बारे में बताया गया है? 280 में भैया बताया गया है आपका किसके बारे में? वित्त आयोग के बारे में बताया गया है, फाइनेंस कमीशन के बारे में। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखिएगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर दीजिएगा। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ छत्तीस नंबर प्रश्न देखेंगे, who presides the meetings of inter state council, अंतर राज्य परिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे, बताएं करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। छत्तीस नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल, तो अंतर्राज्य परिषद की जो बैठक होती है उसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री ही करता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, सैंतीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, which one of the following has the power to remove chief election commissioner of India. Bharat में मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाने का अधिकार निम्न में से किसके पास है? देखिए, राष्ट्रपति के पास हटाने का अधिकार अ, अकेले नहीं है। संसद के में जब सारी चीज़ें से जो राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया है, महाभियोग जिसको कहते हैं, अनुच्छेद इकसठ में जिसका जिक्र किया गया है भारतीय संविधान के, तो उसके द्वारा उसी प्रक्रिया, सेम उसी प्रक्रिया के द्वारा भारत के महान्यायवादी को और राष्ट्रपति से, राष्ट्रपति जिनकी एक प्रकार से लगभग जिन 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 लोगों की राष्ट्रपति निर्वाचित कर, मतलब जिसको राष्ट्रपति एक प्रकार से क्या करता है, मतलब राष्ट्रपति के द्वारा एक प्रकार से निर्वाचन होता, मतलब उसको क्या बोला जाता है, राष्ट्रपति बनाता है, राष्ट्रपति त्याग पत्र मतलब वो दिलवाता है, क्या बोलते हैं, शपथ पत्र दिलवाता है, तो वो राष्ट्रपति के ही तरीके से हटता है, यानी महाभियोग जैसी प्रक्रिया इस पर लगती है हटाने के लिए। तो यहाँ पर संसद बेटर होगा, ऑप्शन नंबर इसका C parliament right right answer. जिन्होंने संसद लगाया उनको बिल्कुल नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अड़तीस नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है, who appoints the जजेस of the supreme court, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? न्यायाधीशों की नियुक्ति करता तो राष्ट्रपति है, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से सलाह भी लेता है। ऑप्शन नंबर इसका बी। अगर ये ऑप्शन न दिया होता तो राष्ट्रपति ऑप्शन नंबर ए लग जाता, लेकिन ये ऑप्शन दिया है चूंकि, इसलिए ये ऑप्शन में लगेगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न उनतालीस नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, who turned India federal system as quasi federal, किसने भारतीय संघ को अर्ध संघ की संज्ञा दी है? तो के सी वैयर महोदय ने दी है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, एक बार सभी लोग अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, which court has the power of power to decide the dispute between two or more states, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विवादों के निपटारे का अधिकार निम्न में से किस न्यायालय को प्राप्त है? तो सर्वोच्च न्यायालय इन चीज़ों को देखता है, सुप्रीम कोर्ट। जब दो या दो से राज्यों के अधिक से बीच में क्या होता है, कोई <coughs> दिक्कत होती तो ऐसी चीज़ें हो, मतलब कि तो सुप्रीम कोर्ट उस पर निर्णय देता है। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, इकतालीस नंबर प्रश्न है, by whom was the non cooperation movement launched, असहयोग आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? तो असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाया गया था, सभी को पता होगा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। देखिए सारे प्रश्न मेरे द्वारा बताए गए ही आए हुए हैं। व्हेन डिड द सिविल जो है डिसओबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? तो सविनय अवज्ञा अगर आंदोलन की मैं बात करूं तो प्रारंभ हुआ था छह अप्रैल 1930 को। ऑप्शन नंबर ए में दिया करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, तैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि a जज of the supreme court can be removed, उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश पदच्युत किया जा सकता है। तो उच्चतम न्यायालय का जो न्यायाधीश होता है वो संसद के प्रस्ताव पर राष्ट्रपति के द्वारा, ऑप्शन नंबर इसका जो है बी में दिया हुआ है तिरालीस का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, इसका संसद के प्रस्ताव पर राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा, जिन्होंने बी लगाया, by president on the motion of the parliament. Okay, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, चौवालीस नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, On whose advice are the जजेस of the high court appointed, बताएं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसकी सलाह पर की जाती है? तो उच्च, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की जो नियुक्ति होती है वह भी भारत के मुख्य न्यायाधीश के सलाह पर ही की जाती है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अगला प्रश्न आप देखते हैं, 45 नंबर प्रश्न दिया हुआ है, by which article of the constitution, constitutional adult franchise, franchise has been granted to the citizens of India. संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा भारत के नागरिकों को वयस्क मताधिकार प्रदान किया गया है? तो वयस्क मताधिकार को लेकर के जो अनुच्छेद आपका है वो है अनुच्छेद 326, ठीक है, आर्टिकल 326, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। बी ऑप्शन जिन्होंने लगा उनको नंबर मिलेगा। अगला प्रश्न बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, education which of the following list of the subject. शिक्षा निम्न में से किस सूची का विषय है? तो शिक्षा जो है आपका समवर्ती सूची का विषय है, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, 47 नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, under which article of the Indian constitution the supreme court protect the fundament, fundamental rights of Indian citizens. भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सर्वोच्च न्यायालय भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सुरक्षा करता है? तो अनुच्छेद 32 में मैंने बताया था संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा। और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसको संविधान की आत्मा भी कहा है। अगला प्रश्न आप देखते हैं, 48 नंबर प्रश्न आपका दिया हुआ है, सभी लोग देखेंगे भाई, 48 नंबर, 48 नंबर प्रश्न है, what is the minimum age required for election of Rajya Sabha, मतलब टू राज्यसभा। राज्यसभा के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु कितनी है? तो राज्यसभा के चुनाव के लिए अपेक्षित न्यूनतम आयु जो है वो 30 वर्ष है, यानी 30 साल की होनी परम आवश्यक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। 49 नंबर प्रश्न आपको दिया हुआ है, who decides whether a bill is a finance bill और नॉट. कोई विधेयक वित्त विधेयक है अथवा नहीं है, इसका निर्णय कौन करता है? बार बार ये प्रश्न मैंने बताया था, इसको, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर ऑफ लोकसभा करता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका 50वां नंबर प्रश्न आ चुका है भाई स्क्रीन पर, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। अगला प्रश्न आपका है, which of the following is given credit for initiating public interest litigation in India. Bharat में जनहित याचिका की शुरुआत करने का श्रेय किस न्यायाधीश को दिया जाता है? तो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर इसका ए होगा, पचासवें का बिल्कुल A option is right answer, justice P N Bhagwati is right answer, A option correct answer होगा। अगला प्रश्न हम देखेंगे, 51 नंबर प्रश्न आपको दिया हुआ है, the state council of ministers is collectively responsible to, यानी राज्य की मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो राज्य की मंत्रिपरिषद जो होती है वो विधान सभा के प्रति उत्तरदायी होती है, यानी लेजिस्लेटिव असेंबली के प्रति उत्तरदायी होती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, बावन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, the term of the council of ministers is, मंत्रिपरिषद का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो मंत्रिपरिषद का जो कार्यकाल होता है वो पाँच साल का होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, देखेंगे अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, द लोकसभा और राज्यसभा में गणपूर्ति संख्या कितनी होती है? The quorum numbers of Lok Sabha and Rajya Sabha are, देखिए एक बटा दस होना चाहिए। अगर मान लेते हैं सदस्य संख्या आपकी तीन सौ, मतलब मान लेते हैं कि अगर आपका जो है सदस्य संख्या कितनी है चार सौ पचास कुल मिला करके हैं, चार सौ पचास का अगर एक बटा दस भी लोग आए हैं तो फिर सभा होगी, अन्यथा नहीं होगी। जीरो यानी पैंतालीस लोग अगर उपस्थित हैं तो सभा होगी, ठीक है, तब बैठक होगी। चौवन नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, at least how many sessions of Lok Sabha are called in a year, यानी एक साल में लोकसभा जो होती है, लोकसभा के एक साल में कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो कम से कम दो सत्र बुलाए जाते हैं, टू टाइम। ऑप्शन नंबर इसका B sorry A correct answer होगा, चौ-, चौवन का ए ऑप्शन राइट होगा। पाँच पचपन नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है, how many members does the president nominate to the Rajya Sabha. Rajya Sabha मतलब राष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? तो बारह सदस्यों को विभिन्न क्षेत्रों से मनोनीत करता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका था, आया था छप्पन नंबर प्रश्न देखेंगे, who is the chief commander of the Indian security forces. Bharat की सुरक्षा सेनाओं का मुख्य सेनापति कौन होता है? तो भारत की सुरक्षा सेनाओं का जो मुख्य सेनापति होता है वो भारत का राष्ट्रपति होता है, president of India. Option number इसका बी करेक्ट आंसर होगा। सत्तावन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि members of which of the following body are not directly elected by बताएँ पीपल, मतलब पीपल। निम्न में से किस संस्था के सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से नहीं चुने जाते हैं? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। सत्तावन नंबर का इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सत्तावन नंबर का ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, लेजिस्लेटिव काउंसिल। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, विधान परिषद। निम्नलिखित में से किस संस्था के मतलब किस संस्था के सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से से नहीं चुने जाते हैं? विधान परिषद के। लोकसभा का भी चुनाव होता है, जो सांसदी का चुनाव होता है जिसमें आप वोट, वोट देते हो, लोकसभा के सदस्य होते हैं। और जिसमें ग्राम पंचायत जिसमें प्रधान बनते हैं तो ग्राम पंचायत का चुनाव है वो। विधानसभा जिसमें विधायक बनते हैं, ठीक है, तो विधायकी यानी कि एमएलए वाला चुनाव विधानसभा का चुनाव है, ठीक है। और एमएलसी का चुनाव आपका जो विधान परिषद है, एमएलसी का चुनाव आप लोग नहीं मतलब देते हो, ठीक है।
वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है, होता तो प्रत्यक्ष है लेकिन आप नहीं देते हो। अगला प्रश्न मतलब आपके चुने हुए प्रतिनिधि जो होते हैं वो देते हैं वोट। अट्ठावन नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है कि governor of state hold his office till the pleasure of, यानी राज्यपाल किसके प्रसाद पर्यंत तक अपने पद पर बना रह सकता है। देखिए राज्यपाल की कोई समय सीमा नहीं है, राष्ट्रपति के द्वारा निर्वाचित किया जाता है, लेकिन इसकी कोई समय सीमा नहीं कि कब तक अपनी गद्दी पर बैठेगा। तो राष्ट्रपति जब तक चाहता तब तक बैठता रह, बैठा रहे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका भी लगा दीजिएगा, प्रेसिडेंट के प्रकार से चाहने पर हमेशा बैठा रहेगा और वो चाहे तो हटा सकता है, ठीक है। राज्यपाल जो होता है राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत तक अपने पद पर बना रह सकता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, उनसठ नंबर प्रश्न देखेंगे, what is the nature of the state legislative council is, बताएँ राज्य विधानसभा की अवधि क्या होती है। तो राज्य विधानसभा की अवधि क्या होती है भाई, उनसठ का करेक्ट आंसर क्या होगा, बिल्कुल पाँच वर्ष। राज्य विधान सभा की जो अवधि होती है यानी विधायकों का कार्यकाल पाँच साल का होता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। साठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, the head of the real executive of the state is, राज्य की वास्तविक कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है। तो राज्य की वास्तविक कार्यपालिका का अध्यक्ष जो होता है वो कौन होता है, राज्य की वास्तविक कार्यपालिका का अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री, चीफ मिनिस्टर। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न इकसठ नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, as a result of which amendment in the Indian constitution the right to properly property has been removed from fundamental rights. भारतीय संविधान के किस संशोधन के परिणाम स्वरूप संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकारों से हटा दिया गया था। तो संविधान संशोधन आपका कौन सा था भाई, तो आपका संविधान संशोधन था चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, <coughs> सॉरी भाई, एक बार सभी लोग वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, थोड़ी तबीयत डाउन है इसीलिए खांसी आ रही बीच में, तो उसके लिए माफ़ी चाहेंगे। अगला प्रश्न है आपका, who has the prime minister of India during 1965 Indo Pak war, बताएँ। 1965 के दौरान भारत जब पाक युद्ध हो रहा था तो उस युद्ध के दौरान भारत का प्रधानमंत्री कौन था? तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री थी कौन भाई, कौन थी भारत के प्रधानमंत्री, आप बताएंगे कौन थी भाई, बिल्कुल सॉरी कौन थे 1965 के दौरान, 1965 के दौरान देखें लाल बहादुर शास्त्री जी थे। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, तिरसठ नंबर प्रश्न दिया हुआ है आपका, who was the first speaker of Lok Sabha after independence, आज़ादी के बाद लोकसभा का पहला स्पीकर कौन था? फटाफट से बताएंगे। तिरसठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? तिरसठ नंबर का करेक्ट आंसर आपका होगा option number C G B Mavalankar. Option number इसका सी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। जी बी मावलंकर जो है आज़ादी के बाद लोकसभा के पहले स्पीकर थे, पहले अध्यक्ष थे जी बी मावलंकर जी।
चौसठ नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, for how long are the Rajya Sabha members elected, Rajya Sabha सदस्य कितनी अवधि के लिए निर्वाचित होते हैं? तो राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं भैया, राज्यसभा के सदस्य जो होते हैं, राज्यसभा, राज्यसभा के सदस्य पूछ रहा है भाई। चौसठ का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। चौसठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर इसका डी, छः वर्ष के लिए। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। पैंसठ नंबर प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर का प्रेसिडेंट करता है। अगला प्रश्न आपका छियासठ नंबर प्रश्न आ चुका है, which of the following does not take part in the election of president, राष्ट्रपति के निर्वाचन में निम्नलिखित में से कौन सा भाग नहीं लेता है? तो राष्ट्रपति के निर्वाचन में लोकसभा के, राज्यसभा के <coughs> जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो भाग लेते हैं और विधानसभा के भाग लेते हैं, ठीक है, विधान परिषद के भाग नहीं लेते तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे राज्यों में विधान परिषद नहीं है, इसीलिए विधान परिषद के सदस्यों का भाग नहीं होता इसमें, तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न था, union council of ministers is cool जो है कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू, बताएँ संघीय मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो संघीय मंत्रिपरिषद जो होती है सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिएगा, अड़सठ नंबर प्रश्न दिया हुआ है, which of the following rights is not a fundamental right, निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। अड़सठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर होगा पुरुष और स्त्रियों को सम्मान काम के लिए समान वेतन पाने का अधिकार, ये मौलिक अधिकार नहीं है, ये आपका नीति निर्देशक सिद्धांतों में बताया गया है। बाकी भाषण और अभिव्यक्ति की का जो अधिकार है ये अनुच्छेद 19 में बताया गया, 19 के ए में। संगठन बनाने का अधिकार भी 19 में ही बताया गया है, 19 के, ठीक है, उसमें। और इसके अलावा शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है ये 23 वगैरह में है, आप देखेंगे अनुच्छेद 23 के आसपास, ठीक है, अनुच्छेद 23-24 में। आगे बढ़ते हैं, उनहत्तर नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, which of the following included in the, in the directive principles of state policy, निम्नलिखित में से कौन नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है? देखिए काम का अधिकार, देखिए काम का अधिकार या शिक्षा का अधिकार, शोषण के विरुद्ध का समानता, शिक्षा का अधिकार, समानता का अधिकार, शोषण का अधिकार, ये सब मौलिक अधिकार है, जबकि काम का अधिकार एक नीति निर्देशक सिद्धांत है, right to work. Option number इसका एक करेक्ट आंसर होगा। <coughs> सॉरी भाई। सत्तर नंबर प्रश्न आपका, मैं बड़ा जो है एक प्रकार से तबीयत खराब है, लेकिन मैं आप लोगों के जो है लगातार कमेंट को बर्दाश्त नहीं कर पा रहा हूँ। आप लोगों के कितने कमेंट आ रहे हैं कि सर जी वीडियो लाइव वो सॉल्व करवा दीजिए, और इसीलिए मैं लगातार आपके लिए मेहनत करता हूँ और इसी प्रकार से आप मोटिवेट करते रहें, ठीक है, ताकि मैं लगातार आपके साथ जुड़ा रहूँ। अगर ऐसी स्थिति भी बन जाए कि मैं किसी दिन वीडियो ना बना पाऊँ, लेकिन आप लोगों का कमेंट जब देख लेता हूँ तो वीडियो बनाने के लिए मैं हर हाल में समय निकाल लेता हूँ। अगर मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो दिन भर में एक दो वीडियो तीन वीडियो ना बना लूँ तब तक मुझे चैन नहीं आता है, कहीं पर भी रहूँ, ठीक है। सत्तर सत्तर नंबर आपका प्रश्न है, which article of the constitution provides for the amendment of the constitution, यानी संविधान संशोधन की व्यवस्था संविधान के किस अनुच्छेद में की गई? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जो है संविधान संशोधन की प्रक्रिया के बारे में बताएगा। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न आपका दिया, थोड़ा सा बचा हुआ, थोड़ा सा और झेल लीजिए भाई, थोड़ा सा बचा हुआ, बस पांच प्रश्न आपके बचे हुए हैं, बाकी खांसी आ रही है, अच्छा नहीं लग रहा मुझे भी। इकहत्तर नंबर आपका प्रश्न हुआ आ रहा है कि which of the following is an article related to the abolition of untouchability in the Indian constitution. भारतीय संविधान में अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद निम्न में से कौन सा है? तो देखिए अनुच्छेद सत्रह अस्पृश्यता का अंत, अनुच्छेद अट्ठारह जो है उपाधियों का अंत, अनुच्छेद सोलह लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता, अनुच्छेद पंद्रह धर्म जाति लिंग जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। ठीक है, सारी चीज़ें हो गई। बहत्तर नंबर प्रश्न आप देखेंगे, which article of the constitution include fundamental duties of Indian citizens. संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल किए गए हैं? भारतीय संविधान में जो मूल कर्तव्य शामिल किए गए हैं वो अनुच्छेद इक्यावन के का में शामिल किए गए हैं, भाग चार का का बोला जाता है इसको। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, संविधान आपके प्रश्न पत्रिका में आया था। प्रश्न देखें, ये सारे के सारे प्रश्न जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इसमें महत्वपूर्ण कहने की कोई बात ही नहीं है, सारे प्रश्न आपके महत्वपूर्ण है, जितने भी paper में पूछे गए थे सब महत्वपूर्ण है, और सारे के सारे प्रश्न मैंने आपके निर्माण paper में बताए भी हैं। ठीक है, देखिए, the idea of directive principles of state policies has been taken in the Indian constitution. भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का विचार लिया गया है, तो आयरलैंड के संविधान से नीति निर्देशक सिद्धांत लिया गया है, कनाडा के संविधान से संघात्मक शासन लिया गया है, सॉरी, दक्ष-, ऑस्ट्रेलिया से दक्षिण अफ-, ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया समवर्ती सूची। आप दक्षिण अफ्रीका के संविधान से क्या लिया गया आप लोग कमेंट करके इसको बताएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौहत्तर नंबर आपका प्रश्न दिया हुआ है, बताएं पंचायती राज व्यवस्था से रिलेटेड है। Panchayati Raj system has has been arranged in India under which of the following. Bharat में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज व्यवस्था यानी राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो मौलिक अधिकार के अंतर्गत नहीं, मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं, राज्य के नीति सिद्धांतों के अंतर्गत नहीं भाई, चुनाव आयोग अधिनियम के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, election commission act. Option number इसका डी करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने डी लगाया उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर है चौहत्तर का। और आपका लास्ट प्रश्न आपका आ चुका है इस वीडियो का, लास्ट प्रश्न भाई आपका आ चुका है, देखेंगे सभी लोग। प्रश्न क्या है आपका 75 नंबर प्रश्न और इस paper का लास्ट प्रश्न और आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपका आ चुका है। Which case gave the right to the parliament to amend aimed amend the fundamental rights. बताएँ किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन का अधिकार दिया। आपको बता दूँ कि बहुत सारे वाद हैं, जैसे केशवानंद भारती वाद, गोलकनाथ वाद, सज्जन सिंह वाद, राजनारायण बनाम गांधी के वाद, ठीक है। तो आपको मैं बता दूँ कि जो आपका केशवानंद भारती वाद है, इसमें ये कहा गया था कि संसद जो होगी वो मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखें। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। जिन्होंने ए लगाया होगा उनको नंबर मिलेगा। तो इस प्रकार से आपके सारे प्रश्नों के उत्तर मैंने बता दिए और निश्चित तौर पर आप लोगों को अच्छा लगा हुआ होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को, ताकि सभी छात्र छात्राएं आपके लाभान्वित हो सके इस वीडियो के माध्यम से। चले, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और एक बात और आपको बताना चाहूँगा कि जिन जो छात्र छात्राएँ हमारे थर्ड सेमेस्टर में हैं उनके लिए एक बात बोलना चाहूँगा कि ये, ये human values and environmental studies का जो उनका ऑब्जेक्टिव का paper होता है, ठीक है, उसको मैंने सॉल्व करवा दिया, आप लोग इसको देख लीजिएगा। धन्यवाद। <coughs> ऑब्जेक्टिव का paper और अनिवार्य paper है ये B A B S C B com सभी के लिए थर्ड सेमेस्टर में। फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले आपको भी पढ़ना पड़ेगा आगे चल करके, तो आप लोग भी इस वीडियो को सेव कर लीजिएगा ताकि जो है आप जब थर्ड सेमेस्टर में पहुँचे तो यह वीडियो आप देख करके आसानी से अपना काम कर सकें, ठीक है, मतलब अपना paper दे सकें, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का प्रेम इसी प्रकार से बना रहे, ये मैं चाहता हूँ और निश्चित तौर पर आप लोग वह प्रेम हमेशा देते रहते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों से रूबरू होकर के। Good night, I love you. सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद भाई। चले, राम राम सभी को, बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, I love you.